Hi guys, welcome back again to my channel. So आज थर्ड डे है Cursive writing का। कल हमने सीखा था कंसंट्रेशन स्ट्रोक, कनेक्टिंग स्ट्रोक और कनेक्टिंग स्ट्रोक से हमने तीन लेटर सीखे थे सी ए डी। और मैंने कहा था आप इसे ज़रूर प्रैक्टिस कीजिएगा और मैं भी आपके साथ इनकी प्रैक्टिस ज़रूर करूँगी। तो मैंने ये प्रैक्टिस की है। ये देखिए किस तरीके से आप सी ए डी बना सकते हैं, कितना सुंदर फॉर्मेशन आया है। आप रेगुलरली मेरी वीडियोस फॉलो कीजिए ताकि आप बहुत अच्छी Cursive writing लिख सकें और अपने बच्चों को भी सिखा सकें और आप इन पे पैसे खर्च ना करें। सो, आज हम करने वाले हैं और तीन लेटर जिनकी प्रैक्टिस हम करेंगे अपने होमवर्क में। सो, सबसे पहले हम लोग करने जा रहे हैं letter जी। ये देखिए, आप मेरे हैंड मूवमेंट देख सकते हैं। हमने कनेक्टिंग स्ट्रोक बनाया है, फिर ओवल बनाया है और ओवल को नी के साथ एक लाइन ड्रॉ करते हुए नीचे एक लूप बनाया। तो इसे एक्चुअली डिसेंडर लूप बोलते हैं, जो नीचे की तरफ, ये देखिए, इसे हम बोलते हैं डिसेंडर लूप। अगर आपने ग्राफोलॉजी पढ़ी होगी या आपको थोड़ी बहुत आती होगी तो अलग-अलग alphabet बनाने के तरीके से आप बच्चे का बिहेवियर भी जान सकते हैं। नेक्स्ट लेटर अब हम बना रहे हैं क्यू। क्यू में भी आप देख सकते हैं हमने कनेक्टिंग स्ट्रोक बनाया, ओवल बनाया और फिर जो लाइन हम नीचे लेके एक गए। और आपने एक चीज़ मेरे हैंड मूवमेंट में नोटिस की होगी कि मैंने एक बार भी पेन को छोड़ा नहीं है। ये देखिए, मैंने एक ही गो में क्यू लिखा है। ठीक है, सो कनेक्टिंग स्ट्रोक बनाइए, ओवल शेप बनाइए, उसको नीचे आइए और बनाइए। अब हम नेक्स्ट लेटर बनाने जाएंगे जो कि है letter ओ, जो बहुत ही सिंपल है बनाना। ओ में भी आप बच्चे का बिहेवियर जान सकते हैं जिस तरीके से वो ओ बनाते हैं। तो ये इसके लिए हमें ग्राफोलॉजी पढ़नी पड़ेगी। ये देखिए, इसके लिए हमने क्या किया, ओ बनाने के लिए हमने कनेक्टिंग स्ट्रोक लिया है, हमने ओवल शेप ड्रॉ किया है, वहीं से हमने एक छोटा सा अंडरटर्न निकाला है। ये देखिए, सो कुछ इस तरीके से हम बनाते हैं। तो आप इन तीनों लेटर की आज प्रैक्टिस कीजिएगा और मैं भी प्रैक्टिस करूंगी और अपना होमवर्क कल दिखाऊंगी। अगर मेरी वीडियोस अच्छी लग रही है तो मेरे चैनल को like, share और subscribe कीजिए।